हेलो दोस्तों, आप सभी लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। चलिए आज हम बताएंगे समाकलन 7.1 कक्षा 12 का। देखिएगा बहुत इजी तरीके से बताएंगे, शॉर्टकट विधि से बताएंगे। पहला क्वेश्चन हम लेके आए हैं, साइन टू एक्स है, ठीक है। साइन टू एक्स पहले आपको थोड़ा जानना पड़ेगा समाकलन में, ध्यान दीजिएगा। समाकलन में आपका जैसे आपका साइन आपका एक्स है, इसका आपका समाकलन में क्या होता है, माइनस कॉस एक्स होता है, ठीक है। अच्छा, अगर मान चलिए कॉस एक्स है तो आपका समाकलन में क्या होगा, साइन एक्स होता है, ठीक है। इसी प्रकार अवकलज में, अवकलज में ध्यान देना है कि अगर आपका क्या है, साइन एक्स है, ठीक है, डी बाई डी एक्स, तो आपका कितना होगा, साइन का आपका कॉस एक्स हो जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास कॉस एक्स है डी बाई डी एक्स, इसका क्या हो जाएगा, साइन एक्स हो जाएगा माइनस, ठीक है। जस्ट इसका उल्टा होता है, ठीक है। यहां देखिए साइन एक्स का आपका माइनस कॉस हुआ था, लेकिन यहां देखिए साइन एक्स का कॉस एक्स हुआ, ठीक है। यहां देखिए कॉस एक्स का साइन हुआ था, यहां कॉस एक्स का माइनस साइन एक्स हुआ अवकलज में, ठीक है। तो देखिएगा इसी प्रकार से सवाल करते हैं। साइन टू एक्स का समाकलन क्या होता है, साइन टू एक्स है तो यह साइन एक्स का समाकलन क्या होता है, माइनस कॉस एक्स, तो माइनस कॉस एक्स करेंगे और एक्स के स्थान पर कितना है, टू एक्स, और जो भी एक्स के गुणांक में रहेगा वो हमेशा कहाँ होगा, बटम होगा और प्लस सी लग जाएगा। ये सवाल हो गया, ठीक है। इसी प्रकार से ये कॉस टू एक्स का समाकलन क्या होता है, देखिए कॉस टू एक्स का कॉस का क्या होता है, साइन, तो कॉस का क्या होगा, साइन, ठीक है। समाकलन कर रहे हैं तो साइन टू एक्स और एक्स का जो गुणांक होगा वो कहाँ आएगा, बटे में आएगा और प्लस सी लगा देंगे। तो ये दोनों क्वेश्चन सॉल्व हो गए। तो आप I hope आपको समझ में आएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर 3 लेके आए हैं। देखिएगा ये भी सरल क्वेश्चन है। आपको देखिएगा एक पावर टू एक्स है, एक पावर टू एक्स का ध्यान दीजिएगा, समाकलन में बात होती है। अगर आपका ई के पावर एक्स है तो उसका समाकलन में क्या होता है, ई के पावर एक्स ही होता है। तो इसी प्रकार से ई के पावर टू एक्स है तो ई के पावर एक्स तो होगा ही, मतलब ई के पावर टू एक्स रहबे करे क्योंकि एक्स स्थान पर टू एक्स है, ठीक है। एक्स का गुणांक क्या होगा, वो बट्टे में चला आएगा, ठीक है, और प्लस सी लगाना नहीं भूलेंगे। इसी प्रकार से ये भी होगा आपका ए एक्स प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो आप ध्यान दीजिएगा आपने एक सूत्र पढ़ा है समाकलन में कि अगर ए के पावर एन है, ठीक है, समाकलन में ध्यान दीजिएगा, तो आपका सूत्र ये हो जाता है एन प्लस वन और नीचे भी एन प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो इसी प्रकार से है, तो आप ध्यान दीजिएगा ए एक्स प्लस बी का पावर कितना हो जाएगा, दो प्लस वन और आपका दो प्लस वन होगा, ठीक है, प्लस सी। अब ध्यान दीजिएगा और एक्स का गुणांक जो रहेगा वो कहाँ आ जाएगा, बट्टे में आ जाएगा, वन के बटा में, ठीक है। तो देखिएगा वन बटा आपका एक कितना हो, दो एक कितना हुआ, तीन ए हो जाएगा, गुणा कर देंगे, ठीक है। और आपका ए एक्स प्लस बी के पावर कितना आ जाएगा, तीन आ जाएगा, तो एक तीन। अब प्लस सी लगाना नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो I hope ये आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। देखिए ये पांचवा क्वेश्चन लेके आए हैं, देखिएगा बहुत इजी तरीका होगा इसका भी। देखिएगा समाकलन ही करना है तो साइन टू एक्स का अभी हमने समाकलन बताया कि साइन का क्या होता है, माइनस कॉस, ठीक है। तो माइनस कॉस टू एक्स हो ही जाएगा और एक्स का जो गुणांक रहेगा वो कहाँ आएगा, बट्टे में आएगा, ठीक है। डायरेक्ट तरीका बता रहे हैं, ठीक है। माइनस अब चार ई के पावर आपका थ्री एक्स है, एक पावर थ्री एक्स रहबे करे क्योंकि एक पावर एक्स का समाकलन एक पावर एक्स ही होता है। और बटा जो आपका एक्स का जो गुणांक है वो कहाँ आ जाएगा, बट्टे में आ जाएगा, ठीक है। और प्लस सी लगाना नहीं भूलेंगे, ठीक है। इसी प्रकार इसको देखिएगा, चार एक power three x plus one है, तो ध्यान दीजिएगा एक चीज और समाकलन में एक चीज और नोट करिएगा, समाकलन वन का जो समाकलन होता है वो क्या होता है, एक्स होता है, ठीक है। बाकी इसका हम बता ही चुके हैं कि आपका कितना होगा, चार ई के पावर कितना होगा, थ्री एक्स, और एक्स का जो गुणांक होगा वो कहाँ आ जाएगा, बट्टे में आ जाएगा। और वन का समाकलन क्या होता है, एक्स होता है, प्लस सी लगाना नहीं भूलेंगे, ठीक है। तो आई।